हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब तो हम देखने वाल है कि पार्ट ए के लिए आप क्या क्या पढ़ना पढ़ेगा और पार्ट ए में क्या कैसे कैसे कुश्चन्स आते हैं वो तो आपका जो पार्ट ए है है ना पार्ट ए और पार्ट भी दो पार्ट में आपका एक्साम होगा तो language come to hinson में आपका एविया आएगा इंटुनियम, synonym, corrective spelling, paragraphs आएगे है ना उसके बाद आपका है verbal ability, verbal ability में grammar है ना इसमें articles हो गया, narrations हो गया, a to z, preposition से भी questions आते हैं उसके बाद आपका general awareness हो गया, इसमें आपको biology हो गया, current affairs हो गया, word writing हो गया, यहां से आपको questions दिये जाएंगे ठी, उसके बाद maths हो गया, इसमें lower common multiple है, either आपको देखने होगे, square root आपको देखना होगा, pattern, plus percentage आपको देखना होगा, इसमें missing number है, probability या फिर जो probability क्या होगा, इसके बाद कौन सो numbers आएगा, यह बाला questions साते है, pass से related question आते हैं, इसमें profit and loss statement भी आता है, इसमें simple and largest questions साते हैं, उसके बाद है, आपका fifth analytical skill, इसमें relationship साते है, find different number है, इसके number हो सकते है, errors साते हैं, include and decode से भी questions साते हैं, I hope या आपको लिए helpful लगा होगा, thank you so much.